मैं WPS Office का जो इंस्टलर है वो इंस्टल कर रहा था जो की मेरा एक फोल्डर के अंदर था देख सकता है कि फोल्डर के अंदर में इसको इंस्टल किया था लेकिन यह क्या हुआ कि जब मैं इसको क्लिक करके डबल क्लिक करके इंस्टल कर रहा हूं तो यहां पे मेरे को यह करने क आपके बाद यह वाला एरर दिखा रहा है नसीस एरर और और भी दिखा रहा है कि एरर लॉंचिंग इन्स्टालर तो इसका मतलब यह ही है कि जब वह सेलफ प्रोस्थेस कर रहा है अप्लिकेशन को वहां पे बो सेलफ सेक नहीं कर पर आ क्योंकि एक modified installer हो सकता है तो इसके लिए आगे जाके इस software को कुछ problem हो सकता है या फिर broken हो सकता है इसको prevent करने के लिए वह यह वाला एरर जो है वह सो करता है अपने Windows को तो इसका solution यह ही है कि आपको पहले जो भी drive में आप इसको create करना चाते हैं रखना चाते हैं जैसे कि मैं इ कृषितल हो फोल्डर में है इसको यहां पर दोने केकर चाइब नहीं करना है कि यह जो यहां पर रखने करके शोब्लीक करने की को հोंगा तो यहां पर देख सकता है कि यहां पर यहां यहां पे यहां से होजय कि धर है कि थोड़ी दियर लोड वने के बाद यहां पे मेरा इंट्रफेस ए डॉबली इसका आ गया है यहां पे मैं येस पर गूंगी लुए-इस版 लाओ या को इस एकूर नहीं का करना है फोल्टर बीना फोल्टर केट किये है आप डायरेक्ली पेस्ट कीजिए उसी ड्राइब में आपका डायरेक्ली इंस्टल हो जाएगा ठीक है अगर आपको पसंद आता है तो इस पूर्ट को लाइक कर देज़ेगा और कमेंट मेरे को बताया कि आपका यह जो प्रोब्ल कि अगेँ नहांते है अजर लोग पका लाई झाल कhou जोगा झाल का लंपका यह जो जो